मैं मुहमद माशूम विजा पॉल इंडिया त्रीमूल कंग्रेस पांजी पड़ा अंचल कमिटे का वर्किंग परसिडेंट मैं आप तमाम लोगों को योमे आजादी का 75 वाँ साल के लिए मुबारक बात देता हूँ साथ साथ हमारे आने वाले जो जेनरेशन है जो न्यू जेनरेशन है जो योथ है इन तमाम लोगों को मैं यह कहना चाहूंगा एक पैगाम देना चाहूंगा कि मेरे प्यारे नोजवान साथियो प्यारे बच्चो हमारे जितने भी अवाम है उल्लों को इस बात की जानकारी की जरूरत है कि आज 75 साल में जब हम योमे आजादी मना रहे हैं ये आजादी कोई बने एक सिर्फ पड़ब बन के नहीं ये हमारा रास्ट ये पड़ब है इस आजादी के लिए हमें बहुत सारी कुर्बानिया देनी पड़ी है हमारे देश के पुर्वजों ने हमारे देश के लीडरों ने सभी धरम जाती और समुदाई के लोगों ने मिल करके जब गोरू को भारत से भगाया अंग्रेजों को भारत से भगाया बड़ी कुर्बानी देने के बाद मुझे आज भी रंग्ठा खरा हो जाता है जब मैं जालियावाला बाग का याद आता है जहां जालियावाला बाग में जेनरल डायर के ओरडर पर हजार हजार इंदुस्तानियों का कतले आम हुआ था तब जाके हमें आजादी मिली है इस आजादी की पकडंडी में सबसे पहले बापु जी ने गांधी जी ने जो रास् के तरह 15 अगस्ट के दिन हमारा ये रास्ट्य परब हम रास्ट्य धावज हमारा जो ये रास्ट्य हमारा जो आजादी का पर्चम है तीन तिरंगा झंडा जो है इसको हम लोग लग लहाते हैं लेकिन योध से काना चाहेंगे हमारा जनरेशन 75 साल हो गिया है हमें आजादी का हमें आज भी आजादी की गड़ी मा को आजादी को बरकरार रखते हुए देश का जो सन्विदान मना है डाक्टर अंबेटकर साहब ने जो सन्विदान तयार किया उसको मानते हुए हमें आजादी को पांते हुए हमें हमारा देश क को तरक्की की रहा पर ले जाना है उसके लिए मैंने टेक्नोलोजी से जुरने की जरूरत है हमें सिक्षा हासिल करने की जरूरत है तालिम हासिल करने की जरूरत है और करके हमारे देश को अवल दर्जे में ले जाने की जरूरत है मैं चाहूंगा तमाम लोगों से के मैं ओल इं इसके उपर ध्यान रखें और इसका पुड़ा-पुड़ा पालं करें, आजादी का जस्ट बढ़ाएं, सांती और आमन को बरकरार रखें, सभी धर्म, जाती, समुदाई हम मिल करके एकता का पैगाम दें, इसी में हमारी भारत की महनता चिपी हुई है, भारत महान इसलिए है कि यहाँ सभी जाती, धर्म, समुदाई के लोग एक प्लेट फार्म के नीचे रहते हैं, और एक ही जंडा है हमारा वुआ है रास्टी जंडा, तिरंगा जंडा, जिसको आज अभी हम लोग थोड़ी दिर पहले लाराए हैं, तो रास्टी गर्ब, रास्टी गरिमा को बचा शुक्रिया